नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ग्रूप, अन्ग्रूप और सब्टोटल के बारे में आपको जाना होगा डेटाटाइब के अंदर और यहाँ पर आप देखेंगे आपका एक फंक्शन है आउटलाइन का आउटलाइन के अंदर आपको दिखाए देगा ग्रूप, अन्ग्रूप और सब्टोटल का उप्शन इस उप्शन का यूज कहां होता है, किस तरीके से इसका यूज किया जाता है, आज हम यह जानने वाले है इसका जो बैसिकली यूज किया जाता है, वो mostly MIS रिपोर्ट के अंदर इसका ज्यादा यूज किया जाता है MIS की फुल फॉर्म होती है Management Information System, जब भी हम छोटे से छोटे डेटा को इकठा करते हैं और उस डेटा को अगर हम अपने Officers के सामने या Management के सामने रेपरजेंट करते हैं तो उसको रेपरजेंट करने के लिए हमें बहुत ही Short तरीके से उसको रेपरजेंट करना होता है ताकि हमारे Officers और Management उस डेटा को समझ पाए तो इसका जो काम है इसका जो यूज है वो बेसिकली आपके बड़े से बड़े डेटा को एक Short डेटा में Convert करके आपके Officers को एनलाइज करने के लिए तो चलिए एक एक करके हम इन सभी Options का यूज समझते हैं आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो चैनल को Like, Comment, Share जरूर कीजएगा तो जलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला फीचर हमारा Group का Group का फीचर हम कब यूज करते हैं जैसे माल लिजे हमारे पास एक डेटा है इसमें हमने कुछ Mouse लिया हुआ है Keyboards लिया हुआ है, UPS, SMPS और HP Printers लिया हुआ है माल लिजे हम जो Mouse है Mouse का अलग से Group करना चाते हैं तो इसको हमें Select करना होगा Group को आप Row-Wise, Column-Wise दोनों तरीके से कर सकते हैं तो फिलाल हम Row-Wise करके देखते हैं हमने Group को Select किया यानि हमने Mouse की Group को Select कर लिया है यानि जितना भी Mouse का हमारा डेटा था हमने उसे Select कर लिया है Select करने के बाद आपको Simply Group पर जाकर के Click कर देना होगा Click करने के बाद आपके सामने एक Option आएगा Row का और Column का आप इसे किस तरीके से Group करना चाते हैं Row wise या Column wise तो हमने ले लिया Row और Simply आपको OK पर प्रेस कर देना है जैसी आप OK प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर Minus का निशान शो हो जाएगा इस Minus के निशान पर जैसी आप क्लिक करेंगे आपका डेटा यहाँ पर Row wise अनहाइड हो जाएगा तो हम पूरे के पूरी डेटा को वापस से स्लेक करते हैं और उसकी बाद वापस से Group पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर OK प्रेस कर देते हैं अब आप देखेंगे जैसी आप Minus पर क्लिक करेंगे आपका डेटा यहाँ पर Hide हो जाएगा और प्लेस पर क्लिक करेंगे तो वापस डेटा आपको यहाँ पर Show हो जाएगा Corner में आप देखेंगे आपके सामने एक और फीचर है यहाँ पर Hide और Show का जैसे आपर Minus पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डेटा है यहाँ पर Hide हो गया है और अगर आप प्लेस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तो आप देखेंगे आपका जो डेटा था वो यहाँ पर Show हो जाएगा तो इस तरीके से भी आप इसे कर सकते हैं इसके बाद हम और भी डेटा को Group यान Group कर सकते हैं यहाँ आपको इसे क्लियर करना है याँ जो भी आपने Group यान Group किया हुआ है उसे क्लियर करना चाते है तो पूरी डेटा को आपको Select करना होगा Select करने के बाद आपको जाना होगा Outline के उपर, Ungroup के उपर और यहाँ पर आपको Clear Outline पर क्लिक कर देना होगा जैसे आप Clear Outline पर क्लिक करेंगे आपका पूरा डेटा है आपको Clear हो जाएगा जो भी आपने Group या Ungroup किया होगा वो सब कुछ Clear हो जाएगा इसके बाद का जो Next Feature है वो है Sub Total यह बहुती बहतरीन फीचर है Excel का तो इसके लिए आपको क्या करना होगा डेटा को वापस से पूरा Select करना होगा Select करने के बाद यहाँ पर आपको जाना होगा और Item के अंदर आप कौन सा Function यूज़ करना चाते है तो यहाँ आप विलाल हम Sum का Function यूज़ करेंगे क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो भी हमारा Data हो यानि Mouse है तो माइस की जो भी Range है हमारी Total उनका Grand Total आ जाए उसी तरीके से Keyboard की जो भी अलग-अलग Range है उन सब भी वो Plus करके यहाँ पर हमारे सामने Represent कर दे तो इसलिए हम यहाँ पर Select करेंगे Sum को और यहाँ पर आपको Price को Select करना होगा क्योंकि Price को हमें यहाँ पर Plus कराना है और Simply आपको OK प्रेस कर देना है तो आप देखेंगे आपका जो Mouse का Total था वो यहाँ पर आपके सामने Represent हो गया 150, 130, 165, 180 अगर इन सब को आप Total करेंगे तो 625 यह आपका Answer आएगा इसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर आपका सारा Data Grand Total में Convert हो चुका है उसी तरीके से अगर आप नीचे जाते हैं उनका Grand Total Represent करा सकते हैं इस तरीके से आप अपने डेटा में बता सकते हैं कि आपने Total Purchasing की थी Mouse की वो इतने की की थी Keyboard की Total Purchasing आपके इतने की हुई है UPS की Total Purchasing आपके इतने की हुई है SMPS की Total Purchasing आपके इतने की हुई है और सब का Grand Total हम निकाले तो यहाँ पर इन सबका grand total आपके सामें रेपरंजन हो जाएगा इसके बाद अगर आप इसे show कराएगे तो show अगर आपका data वापस से show हो जाएगा और अगर आप hide पर click करेंगे, वापस से आपका data याप अगर hide हो जाएगा झाल झाल